इस वीडियो में हम प्रिविएस वीडियो जो की था आपका न्यूट्रीशन इन प्लांट इस चैप्टर के वीडियो को हम करती दियू करेंगे और अगर आपके मेरी वीडियो नहीं देखी है तो लिंक जो है डिस्टेशन बॉक्स दो है आप वहां से देख सकते हैं तो इससे कि आप जानते हैं कि पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था की बूझो यह जानना चाहता था तकी जो पत्तिया होती है कि कुछ पौर्दों की पत्तिया red कलर होती है कि यलो और कई सारी कलर कि होती है तो क्या इन में भी फोटो सिंसे प्रोसेस होती है तो इसके लिए बहुत गंटों के लिए दूसरा चुहां सुन्लाइट में डग दें फिर क्या करना है कि उन दोनों पाध की पत्निंग पे आयोडिन टेस्ट करना है जो आप क्लास्टिक्स में पढ़े होंगे इसमें बताया हो जो कि कैसे पत्निगों पार रहे थे रिकॉर्ड यो रिजल्ट और आप और observation in your notebook ठीक फिर क्या करने आपको कि जिस पॉधर को आपने डाक में रखे थे उन्हें तीन चाह दिन के लिए sunlight में रेखिए और फिर से उन पर iodine test कीजिए और फिर देखें कि उनमें क्या result आता है उनमें क्या होगा कि ग्रीन कलर का मास्क आपको दिखाई देगा ओके फोटो सिंथिस टेक पेस इन डिस लिफ्स आलसो इस तरह से यह पता चलता है कि फोटो सिंथिस की प्रोसेस भी उन लिफ्स में हो रही है अगर आप ग्लोरी फूल को और अच्छे से जाना चाहें तो आप देखें होंगे कि जितने में पॉंड्स पगेरा होते हैं जहां पर पानी जो है रुका हुआ है ठीक है वहां पे स्लीमी ग्रीन पैच्च जो होते हैं जिने हम अलगाय बोलते हैं वह क्या होते हैं जमे होते हैं या पी कह सकते हैं वहां पर वह ग्रो किये होते हैं इस आज ज इसलिए वह पूरी तरह से ग्रीन कलर में दिखते हैं अलगाय कैन आश्रों प्रिपेर दियर ओन फूट बाई फोटो सिंथेजिस यानि के उनके पास अगर क्लोरोफिल है तो फोटो सिंथेजिस प्रोसेस हो रहा होगा इन दे सेंस यह हुआ कि वह अपना खाना अपना फूट प्रिपेर करते हैं तो इस तरह से आपने पढ़ लिया कि फूट फैक्टरी क्या होती है ठीक है हमारे लिफ्स में फूट फैक्टरी कहां होती है फोटो सिंथेजिस प्रोसेस क्या होता है क्लोरोफिल क्या होता है अब देखते हैं कि सिंथेजिस और प्रांट फूड अदर कार्बोहाइड यानि कि फूट का प्रिप्रेशन हो रहा है वो कैसे हो रहा है अगर हम कार्बोहाइड़ा यूस्पना करें तो कर्भोहाइड में कर्बोन होता है हमारा हाइडोजन और ऑक्सीजन होता है और इनका यूज हम करते हैं फूट को प्रिपेर करने के लिए लिए जो कि नाइट्रोजेन को कंटें किया होता है मेल सर्फ अगर देखें तो नाइट्रूजन है इस प्रोचन इंट होते हैं नाइट्रूजन की नाइट्रूजन होता है यह दू अबर्ट जैना ज़रूरी होते हैं मेले और दित कि बहुत दरी नाइट्रोजन को, soil has certain bacteria that convert gaseous nitrogen into a usable form and release it into the soil, तो उन बैक्टरिया में कुछ ऐसी बैक्टरिया भी होते हैं, जो कि gaseous nitrogen को convert करते हैं, usable form में, और उसके बाद soil में उन्हें release कर देते हैं, जिससे हमारा plant जो है, असानी से absorb कर सकता, इस तरह से nitrogen जो कि हमारे plants के लिए जरूर ही थे, वो water के साथ absorb हो जाते हैं, as you might have seen, farmer adding fertilizer rich in nitrogen to the soil, अलागि आप देखते होंगे कि जो farmer होते हैं, वो कुछ fertilizer का use करते हैं, यानि कि जिसमें nitrogen ज्यादा होता है, in this way, the plant fulfill their requirement of the nitrogen along with the other constituents, इस तरह से जो हमारे plants है, वो nitrogen का fulfillment कर लेते हैं, इस तरह से हमारा plants जो है, वो Carbohydrate के बिना protein and fats का use करके food को prepare कर लेता है, इस तरह आपने पढ़ा की mode of nutrition in plant, और आपने पढ़ा की food making process in plant, जिसे हम फोटो सिंथिस बोल रहते हैं, food other than Carbohydrate, यानि की Carbohydrate के दोरा जो हमारे food बन रहे थे, वो कैसे बन रहे थे, आपने वो भी पढ़ा है, तो इस तरह से वीडियो यहीं से इन करते हैं, और नेक्स वीडियो में हम पढ़ेंगे other mode of nutrition in plants क्या-क्या है, और पढ़ेंगे सेप्रोट्रॉप्स के बारे में, how nutrients are replenished in the soil, कैसे nutrition replenished होते हैं इस वायल में उसके झाल